बादी फ्रेंद्स, लेट्स टोप अबूट वीलियम सेक्षपियर्स ट्रेजिक कॉमेडी दाट इस टू नॉबल किन्समेन दो नॉबल किन्समेन है जिसका नाम पलेमोन और अर्साइट है उनकी स्टोरी है और यह जो ट्रेजिक कॉमेडी है दाट वस फॉर्स पॉब्लिश्ट इन 1634 यह एंड यह कंसीडर होता है वीलियम सेक्षपियर का लास्ट वर्क मतलब उनकी डैट से पहले यह इनका फाइनल प्ले था और यह दोनों के कॉंट्रिबिशन से है वीलियम सेक्षपियर एंड जॉन फ्लेचर ओके और यह जो स्टोरी बेस्ट है यह जैसा कि आप लोग ग जोफ्री चॉसर की कैंटर्बरी टेल्स पड़ी होगी उसमें फर्स्ट द नाइट टेल है नाइट्स टेल है वो बिल्कुल ऐसी है उसी से लिया गया है इसका जो प्लॉट है वो और हम साथ ही साथ में देखते हैं कि यह जो इसकी प्लॉट जो रखा गया है वो अथेंस ग् और वहां के किंग की थीसियस की स्टोरी है ट्रजी कॉमेडी है तो किस तरीके से यह हम देखेंगे पहले हम कैरेक्टर्स देख लेते हैं थीसियस जो है वो ड्यूक ओफ एथेंस है इसने एमजॉन को जीता है और एमजॉन की जो क्वीन है हिपुलिटा उसको अपने साथ ल पिडियोन का ही अरसाइट है पीरित तरस जो है वो थीसियस का डियर्स फ्रेंड है हिपुलिटा वही क्वीन है एमजून की जिसको कानकर करने के बाद में थीसियस इसको लिकर आय है इसे शादी करने के लिए अपनेलीया जो है we immense की सिस्टर है और गेरोल्ट एक स्कूल मास से अब अगर हम इस ट्रेजी कॉमेडी की बात करें तो जैसा कि मैंने बताया ये इंसेंट ग्रीक की सैटिंग है और दो नोबल किंसमें जिसकी स्टोरी है वो है पलमोन एंड अरसाइट सबसे पहले तो ये जब बहुत अच्छे फ्रेंड्स होते हैं कजीन्स होते हैं बहुत अच्छी इनमें बनती है और इससे पहले अच्ट फर्स टार्टो उसे पहले प्रोलोग होता है जिसमें ये बताया जाता है जैसे कि मैंने बताया कि जॉप्री चॉसर की Canterbury Tales की The Knight's Tale से ये स्टोरी उसी पर बेस्ट है और साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि Act First में उसके बाद में जब स्टार्ट होता है तो स्टार्टिंग में क्या होता है कि Theisius और Hippolyta की वैडिंग की तयारी हो रही है उसी टाइम पर वहाँ पर तीन क्वीन आती हैं त्री क्वीन आती हैं उनके विड़ो है वो क्योंकि क्रियोन ने उनके हस्बेंट्स को तीनों के हस्बेंट्स को मार दिया है और अब उसके जो डैट बोडी हैं उनक्वीन के हस्बेंट्स की वो उनको नहीं दे रहे हैं उनको मतलब प्रॉपरली बरी कर सकें उसके लिए भी नहीं दिया जा रहा है sorry friends so thesis को ये सिकायत लेकर आती हैं वो three videos और thesis अब ये decide करता है कि वो क्रियों से लड़ेगा उसके बार में क्या होता है कि वो अपना जो भी प्रोग्राम होता है वो postpone करता है और वो agree हो जाता है thieves के लिए thieves की तरफ depart होने के लिए मापे जाएगा और उसे क्रियों से war करेगा अर्साइट और पेलमोन जो है वो यहाँ पे जैसा कि हम जानते हैं कि ये क्रियों के दोनों nephew हैं ये क्रियों जो tyrant है उसको like नहीं करते हैं लेकिन ये उनको war लड़नी पड़ती है अपने अंकल की तरफ से क्योंकि ये थिप्स के लिए लड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे दूसरी तरफ क्या होता है कि दोनों जो कस्दिन होते हैं वो बहुत अच्छी सर्विस प्रोवाइड करते हैं और थीसियस के साथ में लड़ते हैं लेकिन अट लास्ट यहाँ जो हार जाता है और थीसियस जीत जाता है और उसके बाद में जैसे ही फाइट कहतम होती है इसको दोनों को मतलब दोनों गायल हो जाते हैं पेलमोन और अरसाइट और यह पहुंच जाते हैं अथेंस इनका वहाँ पे जो वुंडिड होते हैं इनका इलाज क्या जाता है और बाद में क्या होता है वहाँ पे प्रिजन में रखा जाता है इन दोनों को प्रिजन में ये दोनों विंडो में से पहले देखता है पेलमोन और उसकी जो वो कह सकते हो कि इनकी जो वाइफ है इनकी सिस्टर है वो एमिलिया उसको वो देखते हैं पहले प्रिजन की खिड़की से बाद में असाइट भी देखता है उसको और दोनों वहाँ से इनका रिलेशन्स जो है वो बिल्कुल खराब हो जाते हैं दोनों पहले बहुत अच्छे फ्रेंड होते हैं लेकिन बात में वो उनके अंदर जो फ्रैंशिप है वो खतम हो जाती है उनके बीच को जो लोव है वो खतम हो जाता है दूसरी तरफ कि जैसे ही वो prisoner, jailer जो होता है, जिस jail में रखा जाता है उसकी जो daughter है वो उसका एक rover है उसको प्यार करती है और यहाँ पे उसकी शादी नहीं होती है जिरफ वो उन दोनों में मतलब आप यह कहते हैं अट्रेक्शन है यहाँ पे Amelia जो है यह दोनों में से किसी को select नहीं कर पाती है लेकिन पेलमोन अरसाइट दोनों ही Amelia को like करते हैं Amelia को दोनों ही चाहते हैं और वो दोनों क्या कोशिश करते हैं कि हम कैसे न कैसे prison से बाहर आ जाएं इन में से जो अरसाइट है वो बाहर आ जाता है ट्यूंकि वो इसका अथीसियस का जो friend है पिरित तौस उसकी help से उसका जानकार है इसलिए अरसाइट को बाहर तो निकाल दिया जाता है prison से लेकिन उसे exile या फिर आप कह सकते हो कि वहाँ से बाहर निकाल दिया जाता है Athens से कि ये कभी भी वापस नहीं आएगा और वहाँ पे वो लेकिन वो Amelia के बिना नहीं रह सकता था इसलिए अरसाइट जो है वो disguise करके अपना जो रूप है वो change करके वहाँ पे आता है और वो अपना कुछ celebration जो कुछ country fall कुछ celebration कर दे होते हैं उनके साथ मतलब मिलकर और वहाँ पे डूप के सामने कुछ program परफॉर्म करता है जिसे डूप खुश हो जाते हैं और बाद में Amelia का उसको as a attendant रख लेते हैं अब क्यों होता है कि अर्साइट जो है वो इस तरीके से मतलब आसपास Amelia के आसपास रह पाता है as a servant, as a attendant दूसरी तरफ जो जेलर की डॉटर की जो स्टोरी थी कि वो जो जो जेलर की डॉटर है वो पेला मोन को लाइक करने लग जाती है और वो सोचती है कि मैं इसको अगर जेल से, प्रिजन से बाहर निकाल दूगी अगर इसे फ्री कर दूगी तो ये भी मुझे प्यार कने लग जाएगा जैसे ही पेला मोन रिलीज होता है प्रिजन से वो जेलर की डॉटर उसे रिलीज करवाती है लेकिन पैला मोन जो है वो अभी भी अमीलिय को ही लाइग करता है वो एक फॉरेस्ट में जाता है वहाँ पे जाने के लिए जेलर की डॉटर ने उसे बोला था और बात में वो देखते हैं कि उसको जैसे-जैसे घूम रहो होता है forest में पैलमोन उसको urcite मिलता है urcite को वो दोकेवाज कहता है और वो कहता है कि मैंने पहले Amelia को देखा ता और तुमने मेरे साथ धुगा किया है इस तरीके से दोनों में fight हो जाती है urcite जो होता है वो कहता है कि fair war होनी चाहिए fair fight होनी चाहिए तो वो वो पेलमॉन के लिए फूड, आमर, स्वार्ड वगेरा सब कुछ लेके आता है कि तुमारी जो हेल्थ है वो रिकवर होगी उसके बाद ही हम फाइट करेंगे पेलमॉन खाना वगेरा खाता है और जैसे फाइट के लिए तयार होता है दोनों फाइट स्टार्ट करते हैं जैनियर के जो डाटर है वो निकलती है पेलमॉन को सर्च करने के लिए कि मैंने उसे फोरेस्ट जाने के लिए कहा था लेकिन जब forest में पेलमोन नहीं मिलता है तो वो खुद को उचीज के लिए responsible मानती है और वहाँ से निकल जाती है एक board में बहुत ज़्यादा दुखी होती है और कहीं न कहीं अपना जो mentally balance है वो भी खो देती है यहाँ पर दूसरी तरफ क्या होता है कि जब Duke बहार जाता है सिकार के लिए तो school master जो होता है girl old वो कुछ program डिसाइड करते हैं जो वो Duke के सामने pace करेंगे उसमें dance वगेरा भी होता है जिसमें उनको एक woman की जुरुत होती है जब वो उसको मतलब जो मैट हो जाती है जो jailer की जो डोटर होती है वो उसको ले लेते हैं अपने performance में और jailer की डोटर को अपने साथ में लेकर as a part of entertainment और वो Duke के सामने वो अपना जो भी program होता है वो perform करते है तो इसे Duke जो है वो बहुत खुश होता है और उनको इनाम देता है और साइट और पहला मौन दूसरी तरफ डूएल के लिए तयार है वो मतलब लड़ाई कर रहे हैं तो यह सब कुछ थीसिस देख लेता है और दोनों को ही execute करने के लिए कहता है order दे देता है लेकिन Hippolyta, Amelia और Perithos जो है वो बीच में आ जाते हैं और वो कहते हैं कि इनको मारना नहीं चाहिए इनको मतलब कुछ टाइम बार में इन दोनों की सच्च में ही fight करवाने चाहिए और fight इतने कि इन दोनों में से एक जो loser होगा वो उसको execute कर दिया जाएगा और जो winner होगा उसको Amelia का hand मिले का das……thats.view फेर पर फिर क्रयों का Finnαι मेरा हो होता है कि पैला मों जो है जैलर की डॉर्टर से मतलब जैसा की clear हो जाता है कि पैला मों अमेलिया से ही लब करता है है जैलर की डॉटर से नहीं करता और वो अभी mad हो चुकी है तो पेलमॉन जो है वो उसको कहता है कि जो इसका वूर था जो इसको like करता था उसको बुलाओ और वो as a पेलमॉन अगर react करेगा पेलमॉन की तरह behave करेगा तो maybe जो वो jailer की daughter है वो उस वूर को पेलमॉन समझ के maybe recover करने लगे और उसकी life बच जाए औ और ऐसा ही होता है दूसरे तरफ पेलमॉन और जो अर्जाइट के बीच में जो भी कुछ fix हुआ था जो contest होना था इस तरीके से contest के तयारी हो चुकी है अमेलिया जो है उन दोनों में से किसी को एक को choose नहीं कर पाती है और वो उन दोनों की fight को देख भी नहीं सकती है अलग बैठी है उसको हाल फिलाल कोई जो होगी fight वो नजर नहीं आएगी लेकिन उससे पहले fight से पहले thesis कहता है कि तुम अपने जो भी पूजा पाट करनी है किसी God को याद करना है तो वो कर सकते हो तो यहां पे जो तीनों है वो अलग अलग God को pray करते हैं और side जो है वो Mars को pray करता है कि में को victory चाहिए इस fight में और Pelamon जो है वो Venus को मतलब pray करता है कि मुझे Amelia चाहिए Amelia Dina से pray करती है Goddess से जो यह मांगती है कि जो मुझे सबसे ज़्यादा प्यार करता है उसी को मतलब जीतना जीताना और वो मैं से शादी कर सके ताकि तो इसी time पे जो Jailer की daughter है वो उस आर्मोन की तरह pretend होता है और उसी तरीके से वो जैसा उसको बताया जाता है डॉक्टर जैसा कहता है वैसा करता है ताकि वो recover हो सके और यहां पे वो recover हो जाती है दूसरी तरफ Amelia और इनकी story देखें तो Amelia जो है जैसा कि मैंने बताया अब fight वो एकदम सामने से नहीं देखेगी वो servant से पूछती है जो भी हो रहा होता है उस fight में और क्या होता है finally a side जो है वो जीट जाता है यह fight और इस तरीके से Amelia की शादी उससे होने चाहिए लेकिन पहला मोन को दूसरी तरफ execute करने की तयारियां हो जाती है लेकिन बाद में जैसी ही उसे execute करने वाले होते हैं तो एक आवा जाती है कि उसको execute मत करो पिरिथर्स जो है वो वहाँ पे आता है और यह reveal करता है कि अरसाइट जो है वो अपने ही घोडे से गेल कर और accidentally मतलब मरने ही वाला है he will die shortly तो वहाँ पे उसको chair पे लाया जाता है और अरसाइट जो है वो Amelia का हाथ पेलमोन को दे देता है कि प पेलमोन तुमें खुश रखेगा वो दोनों की शादी को accept कर लेता है वो अपने cousin पेलमोन से forgive के लिए भी कहता है कि तुम मुझे माफ कर दो और इस तरीके से उन दोनों के बीच में वापस सही सब कुछ सही हो जाता है लेकिन यहां पे हम एक और चीज भी यहां पे देखत इस फाइट में जो होता है उसके साथ पेलमोन ने एमेलिया को मांगा था और एमेलिया ने जिसको मतलब जो उसे ज्यादा प्यार करता है वो भी नर होना चाहिए तो यह पेलमोन ही उसको उससे शादी करेगा दूसरी तरह यहां पे एर साइट का जो funeral है उसको मतलब बहुत अच्छे तरीके से पूरे उस तरीके से जैसे होता है वैसे उसके death पे सारी चीज़ें की जाती है और उसके बाद में wedding की तयारिया होने लग जाती है पेलमोन और एमेलिया की और at the end जैसा कि मैंने बताया जैसा जैसा God को pray किया गया था वैसा ही होता है finally जो होता है कि यह जो finally epilogue में यही बताया गया है कि जो speaker है वो यही कहता है कि यह hope आपको यह play अच्छा लगा और आगे जो भी होगा वो और भी better play ही आपके लिए perform के जाएंगे so it is all about it hope you like it if you like it please hit the thumbs up button please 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 subscribe the channel put your views and suggestion in comment box